लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले नमस्कार बीबी यूज में आपका स्वागत है IPL 2018 के 38 मैंच में किंग सिलेवन पंजाब ने राजस्थान रॉयल्स को छेविकेट से हरा दिया मैच में पंजाब की टीम को जीत के लिए एक साथिरपन रन का टारगेट मिला था जवाब में उसने एक सावपचपन रन मना कर मैच जीत लिया हर बार की तरहें इस बार भी टीम की को उनर प्रिटी जिन्टा अपनी टीम को चीर करने स्टेडियन पहुँची थी मैच के दौरान एक मोमेंट पर प्रिटी का ध्यान मैच में ना होकर कहीं ओर दिखाई दिया ये घटना राजस्थान की इनिंग के दोरान हुई जब उसका एक विकेट गिरा था कहां था प्रिटी का ध्यान मैच में किंग सिलेवन पंजाब के टीम ने टॉस जीत कर पहले फील्डिंग को चुना जिसके बाद बैटिंग करते हुए राजस्थान रॉयल्स की टीम ने 20 ओवरों में 152 ओर रन बनाए राजस्थान का आखरी विकेट 19.6 ओवर में गिरा जब एंडू टाइकी बॉल को खेलने में नाकाम रहने के बाद भी जेद देव उनाद कट रन लेने के लिए दोड़ पड़े उनाद कट से मिस होने के बाद बॉल सीधे विकेट के पीछे लोकेश राहूल के पास गई जिन्होंने वही से खड़े होकर स्टम पर थ्रों मारा और नॉन स्ट्राइकर अंसे दोड़ कर आ रहे श्रेस गोपाल को रन आउट कर दिया इस विकेट के गिरते ही जहां पंजाब के बाकी प्लेयर्स सेलिब्रेट करने लगे वहीं टीन की को उनर प्रिट्टी जिन्टा ताली बजाने लगी हाला कि वे ताली तो बजा रही थी लेकिन उनका ध्यान कहीं ओर था वे एक लड़की से बात कर रही थी और इसी वज़े से उनकी नजरे मैच पर भी नहीं थी उनके एक सप्रेशन देखकर लग रहा था कि वे किसी सीरियस टॉपिक पर बात करने में भी जी है इसी दोरान प्रिट्टी के बाजू में कप्तान आर अश्विन की वाइप प्रिती भी खड़ी हुई थी